तुम वोट देने के लिए पैदा हुए हो क्या? बाबा साहेब ने कहा था हुक्मरान जब भी बनोगे, जब सियासत में पूरी तरह शिरकत करोगे, पूरी हिम्मत के साथ अपनी चीज़ों को पहचानोगे, जानोगे, मगर आप तो गुलामी की ओर चल दिए, पिछलग्गू बन गए। सिर्फ फोटो दिखा दे बाबा साहेब की, भगत सिंह की फोटो दिखा के आपको मूर्ख बना दें, जो तुमको चूतिया बना के सत्ता पे बैठ जाते हैं। आपके चौदह चौदह सांसद राज्यसभा से बनाए, इससे बनाए, मगर एक भी दलित नहीं। कांग्रेस, भाजपा और आम आदमी ये एक ही हैं। आप इसको कह सकते हो एक डकैत है भाजपा है तो कांग्रेस चोर है, और ये अरविंद केजरीवाल जेब कतरा है और आराम से जेब काट रहा है, तब ये से देश का शोषण कर रहे हैं। ये सब मिल बांट के खा रहे हैं। और जो मेहनत कश हैं, जो मजदूर हैं, जो मजलूम हैं और जो देश को खाना खिलाते हैं, जो किसान हैं, उन सब का शोषण करने का इन्होंने ठेका ले रखा है। ये किसी के नहीं है, ना भारत के हैं, ना भारत के लोगों के हैं। ये विदेशी मानसिकता के वो नाजायज़ कीड़े हैं जो भारतवासियों को गुलाम बनाए रखना चाहते हैं। हेमंत सोरेन की बात करो भाई, उनकी भी धर्मपत्नी थी, उन्होंने भी आंदोलन करनी थी, अपने पति के लिए रो रही थी, दिल्ली में भी आई रैली में वो। उसके बाद उन्हें क्यों नहीं छोड़ा गया हेमंत सोरेन को? हेमंत सोरेन को इसलिए नहीं छोड़ा गया कि वो दलित हैं, आदिवासी हैं। क्या ये जातिवादी तरीके से इनको भी आंदोलन करने की छूट या नहीं छूट दी जाएगी, ऐसा कुछ चल रहा है? क्योंकि ये लोग वही हैं।
नमस्कार, मैं ओमदेव। आज हम हैं दिल्ली में, हमारे साथ हैं नरेंद्र नंदा भाई राजपूत जी। राजपूत जी दिल्ली के सीएम हैं जो अरविंद केजरीवाल जी, वो जेल चले गए थे, वो रिहा हो गए हैं, अब अंतरिम जमानत पर हैं और उन्होंने आते ही अपना पूरा प्रचार प्रसार शुरू कर दिया है। पूरे इस मामले को आप किस तरह से देखते हैं?
इनको जमानत क्यों मिल गई? सबसे बड़ा अचंभे की बात तो यह है भाई, पहले इनमें जेल में डाला और फिर इनको जमानत दे देना, और फिर उसके बाद अमित शाह का ये कहना कि भाई ये फिर चले जाएंगे एक तारीख को, फिर ये अंदर जाएगा जेल के अंदर, और इनको पूरी आज़ादी दी जाए चुनाव। हनुमान मंदिर गए साहब तो संविधान भूल गए। पहले सीधे यहाँ कहाँ जाते थे? महात्मा गांधी की समाधि पे। अब महात्मा गांधी को भूल गए, महात्मा गांधी छोटा हो गया, हनुमान के पास जा रहे हैं, हैं और ambedkar साहब को भूल गए, भगत सिंह को भूल गए, भाई इन्हें हनुमान दिखाई दे रहा है। और उससे पहले क्या कहते थे, गुजरात में जाने के बाद नोट में लक्ष्मी गणेश छाप दो। तो ये आदमी जो है अरविंद केजरीवाल, इंसान कम, ये तो मतलब गिरगिट से भी खतरनाक चाल चलता है, इतनी जल्दी रंग बदलता है। तो ऐसे आदमियों से देश को ज़्यादा खतरा है। भाजपा से तो खतरा ही है, मैं भाजपा से भी ज़्यादा खतरा अरविंद केजरीवाल से है। भारत के लोगों को ये समझना चाहिए। और वो कहता भारत को बचा लो, भाई भारत को तो तुम बेच रहे हो, है तुम मजाक उड़ा रहे हो भारतवासियों का, भारतवासियों के साथ अन्याय तुम कर रहे हो, ना उनका आरक्षण दे रहे हो, ना उनकी रोजी रोटी रोजगार दे रहे हो, और ना ही उनके जो आपकी पार्टी में जो काम करते हो, चाहे संदीप वाल्मीकि जैसे हो, चाहे राखी बिरला जैसे हो, भाई उसको क्यों नहीं सीएम का कैंडिडेट बनाया?
आप ऐसों को क्यों ला रहे थे जो श्रमण समाज के थे? तो आप नहीं चाहते कि भाई दलित obc समाज का आदमी आगे बढ़े, मुसलमान समाज का आगे बढ़े बढ़े, अल्पसंख्यक समाज का आगे बढ़े। भाई आप मुझे बताओ राजपूत समाज के को मिल रहा है? आप मुझे बताओ किस तरीके से, किस तरीके से पढ़े मनीष सिसोदिया की क्या हालत कराई इन्होंने।
जेल में पड़े हैं वो तो।
आज भी मनीष सिसोदिया का नाम ले रहे कि उन्होंने बहुत अच्छा करा, उन्होंने अच्छा करा तो जेल में क्यों भाई? सबसे बड़ी बात यह है। और उसको बताइए वो सत्येंद्र जैन जेल में क्यों, उनका नाम ले रहे हैं। मगर अरविंद केजरीवाल की जमानत हो जाती है कि प्रचार प्रसार के लिए। कल कोई आतंकवादी हो, देशद्रोही हो और वो पार्टी बना ले, वो कह ले भाई चुनाव आ गया मुझे प्रचार के लिए आ, वो दे दिया दिया समय, तो प्रचार के लिए समय दे दिया जाएगा क्या उसको? तो आप उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करो तो ठीक से करो, अन्यथा सरकार के दबाव में कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट चल रहा है और इस हिसाब से ये लोग खुद खेल रहे हैं खेल।
वो जेल के नाम पर वोट मांग रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि जेल में तो बहुत सारे अपराधी हैं, क्या उनको भी चुनाव लड़ाएंगे?
हाँ, आप अपराधी हैं नहीं, वे लड़ा देंगे, आसाराम को लड़ा दें, राम रहीम को लड़ा दें, और बहुत सारे बलात्कारी अंदर घुसे पड़े हैं, चोर डकैत पड़े हैं, सबको लड़ा दो। तो आप ये इस तरीके का माहौल ये जो वकालत करते थे कि भाई जो गुंडे हैं, बदमाश हैं, बलात्कारी हैं, जो भ्रष्टाचार करते हैं या किसी प्रकार का स्कैंडल करते हैं, उनको जेल में रहना चाहिए। तो अरविंद केजरीवाल अब क्यों नहीं बोलते भाई? क्यों जमानत लेके आए बाहर, क्यों आ रहे हो और फिर क्यों आवाज़ क्यों नहीं उठाई? हेमंत सोरेन के लिए क्यों नहीं आवाज़ उठाई अरविंद केजरीवाल ने? आवाज़ क्यों नहीं उठाई, गए क्यों नहीं भाई? भारतीय संविधान की बात क्या कर रहे हो अब तुम? लोकतंत्र भूल गए हो, सिर्फ धर्म की बात। तो इसका मतलब ये आदमी जो है भाजपा से मिला हुआ व्यक्ति है, भाजपा के हिसाब से राजनीति कर रहे हैं। इनका मुख्य जो आधार है ये सब विदेशी मानसिकता के वो कीड़े हैं, वो कीड़े मकोड़े हैं जो भारतवासियों की जो आबादी है, जो 90% जो आबादी है, दलित है, शोषित हैं, वंचित हैं, पिछड़े हैं और अल्पसंख्यक है जो भारतीय समाज के मूल के हैं, हैं उन लोगों को गुलाम बनाने की एक नियति है। और दूसरों को लगाते हैं ये जेल में, अरे भाई जेल में सारे मजे ले रहे हैं, हर चीज़ की सुविधाएं हैं इनको, है सिस्टम पे ऐसे बैठे हैं। आप मुझे बताओ कि दलित को, obc और माइनॉरिटी के आदमी के साथ सही हो रहा है आज की डेट में? सबको बर्बाद किया जा रहा है और धर्म को एंगल बनाया जा रहा है। आप धर्म में रोजगार की बात क्यों नहीं कर रहा भाई केजरीवाल? शिक्षा की बात क्यों नहीं कर रहा? स्वास्थ्य सेवाओं की बात क्यों नहीं कर रहा? कहेगा मोहल्ला क्लिनिक बना दिया, मैं मोहल्ला क्लिनिक में कहीं ना इलाज होता है, चूरन चटनी वाली दवा मिलती थी, कोई इलाज नहीं होता उसमें, बकवास करता है, समझे? रोजगार की जो बात की, रोजगार दिलाए, कहाँ दिलाए भाई? ना तूने केंद्र में दिलाए किसी पार्टी ने, ना तूने दिलाए दिल्ली में, कहीं नहीं दिलाए। मगर इनका मुख्य जो निशाना है वो दलित है, पिछड़े हैं, आदिवासी हैं और अल्पसंख्यक लोग हैं, उनको निशाने पर ताक रख के ये सब मिले हुए हैं।
जेल से छूटे अरविंद केजरीवाल तो हनुमान मंदिर जाते हैं, प्रचार करने जाएंगे तो पहले हनुमान मंदिर जाएंगे। क्या ये भी धर्म की राजनीति कर रहे हैं bjp की तरह?
अरे भाई मैं कहता रहा हूँ, इनके जो है काम ही है कि धर्म के हिसाब चाशनी लटकानी ज़बरदस्ती। आप देख लो पिछले दिनों में हर मन, हर जो भी थाना है, भारत के हर थाने में मंदिर बनाए जा रहे हैं। ये क्या मजाक है? मतलब कौन सी व्यवस्था फिर लागू करना चाह रहे हैं? मतलब मनु स्मृति वाली व्यवस्था, जो मनु स्मृति जो संविधान बनाना चाहते हैं इसको, उसी आधार पर ये जगह जगह मंदिर बना रहे हैं। भाई सरकारी संस्थानों में मंदिर बनाने का क्या मतलब है? अगर मंदिर बन रहा है तो मस्जिद भी बने, मस्जिद बन रही है तो गिरजाघर भी बने और गुरुद्वारा भी बने, उनको भी जगह देनी चाहिए, चारों को जगह देनी चाहिए। गुरुद्वारा क्यों नहीं बना रहे भाई? थाने के अंदर मंदिर ही क्यों बना रहे हो? क्योंकि पंडित जो बैठेगा, जो शुरू से भारतवासियों का शोषण करता आया है, उसी पंडित को उसमें बैठाना है और देशवासियों का खून चुसवाना है। वहाँ ये मीडिएटर, ये दल्लागिरी करेगा, भड़वागिरी करेगा पंडित बैठ के, और जिस मर्जी को फंसाएगा, जिस मर्जी की लाज नहीं करेगा, मुखबरी करेगा भारत के अंदर सबकी। तो ये इन ऐसे लोगों से, ऐसे जो हरकत कर रहे हैं, जो मंदिरों के अंदर बैठ, उस मंदिरों के अंदर बैठ के, और जो थानों के अंदर, आप तो अदालतों में भी मंदिर बनाए जा रहे हैं, ये स्थितियां हैं। बड़े बड़े जो बड़े बड़े अधिकारी हैं उनको राम दरबार दिए जा रहे हैं कि अपने ऑफिस में राम दरबार रखिए ज़बरदस्ती। तो बताओ ये देश जा कहाँ रहा है? कौन से कौन से भारतीय संविधान को मान रहा है ये? ये तो भारतीय संविधान का चीख कर हंसी उड़ाने वाला जैसा काम है। तो इस लोकतंत्र को खतरा है, और आप कह रहे हो लोकतंत्र को खतरा नहीं, कोई संविधान को नहीं बदल सकता। कुछ लोगों के दिमाग में गंदगी चल रही है, कह रहे नहीं कोई नहीं बदल सकता, बदल नहीं सकता, तुम्हारी ज़िंदगी बदल देगा, कपड़े उतार के निर्वस्त्र घुमाने वाला है तुम्हें। है ये जो लोग हैं तीनों, कांग्रेस, भाजपा और आम आदमी, तीनों लोग मिलके भारतवासियों को निर्वस्त्र घुमाएंगे और तुम्हारा शोषण करेंगे अगर आज खड़े नहीं हुए तो।
कुछ लोग
दलित है, आदिवासी है, वो तो पहले ही इन्होंने ऐसे सब्जेक्ट करे थे। एक जो इनकी पार्टी का कौन था जो मजाक कर रहा था कि आदिवासी ऐसे ही होने चाहिए, हाँ है हाँ वो चौधरी ब्लैक एंड वाइट भूतनी का वो कह रहा था।
सुधीर चौधरी
तो ये लोगों की मानसिकता ऐसी है कि आदि जो इस देश के मालिक हैं, जिनका ये भारत है, उन लोगों को प्रगति की ओर नहीं जाना, जेल में सड़ा रहे हैं, है उनको कपड़े नहीं पहनने देते, उन्हें शिक्षा के केंद्रों तक नहीं पहुंचने देना चाहते, और ये धर्म मजहब के नाम पे उन पर हाथ फेरते हैं, समझे, जादू टोने करके दिखाते हैं, समझे, हवन कुंड करके दिखाते हैं, भूत प्रेत उतारे, उनका शोषण करते हैं ये लोग भारतवासियों को। इसलिए पाखंड से बाहर निकलो, संविधान को पढ़ो, है कि इस पाखंड से जब तक बाहर नहीं निकलोगे देश आज़ाद नहीं होगा। हम भी आज भी गुलामी की ओर चल रहे हैं। है ये धर्म के नाम पे जो गुलामी का धंधा कर रखा है और खुद भिखमंगे हैं और भारत के लोगों को भिखारी बना दिया है, भारत के असली मालिकों को।
लेकिन
अगर आप नहीं जागे ना तो ये समझ लेना बहुत बुरी स्थिति होने वाली है। संविधान संविधान के पन्ने तार तार कर देंगे। जैसे वो रेवन्ना था, रेवन्ना ने मिलके क्या करा, मोदी जी किसका प्रचार कर रहे थे, उसका रोड शो कर रहे थे रेवन्ना, जो बहन बेटियों की इज्जत का, हजारों बहन बेटियों की इज्जत का फाड़ दिया उसने पन्ना, वो रेवन्ना उसका कर रहे थे रोड शो मोदी जी।
तो यही हालत है और भाग गया, देश छोड़ के भाग भी गया। तो ऐसे लोगों के लिए प्रचार प्रसार करते हैं मोदी जी और इनके सगे अरविंद केजरीवाल, ये सब मिले हुए हैं, एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। और कल तक कांग्रेस और bjp है, कांग्रेस और वो आम आदमी, ऐसे लड़ाई थी जैसे सांप और नेवले की। अब दोनों सांप नेवले सांप आ गए, समझे। तो इसे ये कह सकते हैं कि एक सांपनाथ था, एक नागनाथ था, जो पल के तैयार हो रहा है, टोपी लगा के डस रहा है। ये भारत के लोगों को इससे बचने की ज़रूरत है।
दलित जो है सवाल खड़ा कर रहे हैं कि आम आदमी पार्टी को दिल्ली का दलित वोट देता है फ्री बिजली पानी पर, एजुकेशन पर, लेकिन बदले में क्या मिलता है? पंजाब में सरकार है आम आदमी पार्टी की और दिल्ली में भी है, लेकिन राज्यसभा जो भेजे गए कैंडिडेट, बारह कैंडिडेट में से एक भी दलित नहीं है, जबकि बहुत बड़ा वोट बैंक है bjp का, वो सॉरी दलितों का, एक तिहाई जो वोटर हैं पंजाब में दलित हैं, कहाँ उनको भागीदारी मिल रही है आम आदमी पार्टी में, कहाँ दिल्ली में मिल रही है? बारह में से एक भी राज्यसभा सदस्य नहीं बनाया दलित आम आदमी पार्टी ने।
देखिए, ये तो दलितों को सोचने की ज़रूरत है, भारतीय लोगों को सोचने की ज़रूरत है कि भाई ऐसे लोगों के पीछे क्यों पड़ते हो? सिर्फ फोटो दिखा दे बाबा साहेब की, भगत सिंह की फ़ोटो दिखा के आपको मूर्ख बना दें, समझे नहीं? ये सब चुटियाओं के गुलाम हैं जो तुमको चूतिया बना के सत्ता पे बैठ जाते हैं। आपके चौदह चौदह सांसद राज्यसभा से बनाए, इससे बनाए, मगर एक भी दलित नहीं, एक भी वो संघर्षशील आदमी नहीं जो इनको वोट, तुम वोट देने के लिए पैदा हुए हो क्या? बाबा साहेब ने कहा था हुक्मरान जब भी बनोगे, जब सियासत में पूरी तरह शिरकत करोगे, पूरी हिम्मत के साथ अपनी चीज़ों को पहचानोगे, जानोगे, मगर आप तो गुलामी की ओर चल दिए, पिछलग्गू बन गए, अपने हक और अधिकार की आवाज़ बुलंद करना छोड़ दी और सिर्फ कह लिया नहीं इसको देना वोट। तो ये लुटेरों के जो पीछे पड़े हो, लुटेरों के साथ चल रहे हो, आपका शोषण हो रहा। कुछ दिनों में आपका सब आरक्षण नीति खत्म हो जाएगी और जो एस सी ओ एस सी के नाम पर जो सुरक्षित सीटें हैं ये भी खत्म हो जाएंगी। उसके बाद लग जाना अपने आप, अपने आप पूरा फिर वो चली जाएगा। कुल्लड़ वाला हाँ खेल, समझे, गले में हांडी और पीछे झाड़ू और फिर पियेंगे मजे से वो ये लोग ब्रांडी, समझे नहीं? और जब पड़ेगी पिछवाड़े पे डंडी तो दौड़ोगे तुम। तो ये हालत करने वाले हैं आप लोगों की। जागरूक होना चाहिए इन तीनों पार्टियों से, पूरी तरीके से सतर्क हो जाइए। कांग्रेस, भाजपा और आप, समझे, ये तीनों बनना चाहती हैं देश का बाप। इनको करो जल्दी से साफ, तभी जिंदा रहेगा इस देश का असली भारतवासी, देश का मालिक। और मैं फिर कहता हूँ, भारत जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। जिंदाबाद भारत।